अब देखो दोस्तों आज वैसे तो मार्केट यहां पर कई ना कई नेगटिव नोट पर ट्रेड कर रहे हैं बट क्यूंकि यहां पर जो है वो अगेन क्रूड के प्राइस कूल आफ हो चुके है इसलिए जितनी भी chemical companies है वो आज आपको सारी की सारी outperform करती भी देखने को मिलेगी और जितनी भी chemical companies के recently quarter 2 के results आये है ऐधर उनका yearly profit जो है वो double हो चुका है या तो फिर यहां हमें consistent जो है वो income के अंदर and profits के अंदर growth देखने को मिली है और इसलिए overall chemicals counters के अंदर भी अच्छी कासी buying जो है वो lower size से चल रही है, अगर आप clean science को देखोगे तो market इतना ज़्यादा bleed कर गया, but then to ये counter ने 1450 के इसके major support को बिल्कुल भी break नहीं किया and again वहीं से reversal भी आ रहा है, now 1540 का ये जो level है वो अब हमारे किसी भी काम का नहीं So, range अब नहीं क्या बन जाती है, 1450 on the downside is major support and 1650 upside पे major resistance है, 200 point की range है, अब देखना आईए है कि clean science के results कैसे आते हैं और इसके accordingly क्या market का reaction होगा